Hello friends, welcome back to my channel. हमारी आज की रेसिपी है two minutes Maggi, जो कि दो मिनट में कभी नहीं बनती है, लेकिन आज हम इसको थोड़ा अलग तरीके से बनाएंगे। तो आज हम बनाएंगे milk wali Maggi. ये सुनने में थोड़ा अजीब लगता है, लेकिन ये है बहुत ही टेस्टी। आपने अगर ये रेसिपी कभी ट्राई नहीं किया है तो फिर ये वीडियो देखिए और ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगी। तो इसके लिए हमें सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत है, मिल्क और मैगी। तो मैं यहाँ पर एक कढ़ाई में ले रही हूँ मिल्क। मैं यहाँ पर चार सौ एम एल जितना मिल्क ले रही हूँ। मैं एक ही मैगी बनाऊँगी, आपको क्वांटिटी जितना चाहिए आप उस हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। दूध में एक उबाल आ जाए उसके बाद हम उसमें ऐड करेंगे मैगी। तो यहाँ पर दूध बॉईल हो गया है। अब हम इसको एक बार मिक्स कर लेंगे, फिर हम इसमें मैगी ऐड करेंगे। मैगी को हमें कम से कम दस मिनट के लिए पकाना है। पानी में मैगी थोड़ा जल्दी पक जाता है, लेकिन दूध में थोड़ा टाइम लगता है। और ये डिपेंड भी करता है कि आपको कितनी गली हुई मैगी पसंद है। ये जो doodh wali Maggi होती है थोड़ा ज़्यादा गल जाए तो फिर और ज़्यादा बेटर लगता है। तो मैं रिकमेंड करूँगी कि आप इसको थोड़ा ओवर कुक कर लीजिए। तो पाँच मिनट के बाद ये ऐसा दिख रहा है। अब हम इसको और पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। तो अभी देखिए ये मैगी बिल्कुल पक गई है। तो अब हम अब हम इसमें ऐड करेंगे मसाला। मैगी के साथ जो मसाला आता है मैं यहाँ पर वही मसाला ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो इसमें और थोड़ा नमक, मिर्ची या फिर आपके पसंद की और कोई सीजनिंग भी ऐड कर सकते हैं। मसाला ऐड करने के बाद हम इसको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसको और बस एक दो मिनट के लिए पकने देंगे।
तो अभी Maggi बिल्कुल तैयार है। अब मैं इसको एक प्लेट में सर्व कर दूंगी। मैं यहाँ पर ऊपर से थोड़ा सा वही Maggi का मसाला स्प्रिंकल कर रही हूँ। आप चाहे तो ऊपर थोड़ा चीज़ ग्रेट करके डाल सकते हैं। तो अब होगी हमारी milk wali Maggi बिल्कुल तैयार। आप लोग ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए और अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फिर मिलते हैं और एक रेसिपी के साथ। Till then bye bye.